प्रेक्टिस टेस्ट पेपर सेकेंड का पार्ट टू है फस्ट पार्ट जिसने भी नहीं देखा है डिस्क्रप्शन में लिंक दी हुई है जाईए और से देख लीजेगा और जिसने देख लिया है बहुत अच्छी बात है तो सभी फटफट से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा लेट्स स्टार्ट उसमें हम लोगों ने सारी ग्रामर वेशिक डूएज डारेक्टेट कर लिया था इसमें हम देखेंगे कोशन आंसर फर्स्ट लिखा है वाट इस काना किसली यह है सेकेंड चैप्टर का है अगर आप लोगों ने रीड नहीं किया है तो कर लीजेगा यह सारे उसी के हैं है ना अभी देखते हैं इसका आंसर अपन लोग देखें यह लिखा हुआ है वोट इस काना किसली काना किसली इसा वेरी व्यूटिफुल नेशनल पार्क वो बहुती सुंदर रास्टी पार्क है ठीक है सेकेंड यह है वें डिट काना नेशनल पार्क कम इंटो एक्सिटेंस यह काना किसली नेशनल पार्क कम इंटो एक्सिटेंस 1955 में है मतलब यहां पर अगर नहीं दिख रहा है तो मैं यहां पर लिख देती हूँ सिर्फ इसका अंसर सिर्फ इतना ही है कि 1995 में काना किसली जो है अस्टेत्व में आया था तो आपको क्या करना है यहां से लेकर यहां तक लिखना है और इन लगा कर आप 1975 लिख दीजेगा आंसर खत्म हो जाएगा ठीक है थैट देखिए आप लोग वेन कुट दा वोटकटर नोट अर्न जो वोटकटर था वो कब पैसे नहीं कमाता था तो चलिए हम उसको देखते है यह है दा वोटकटर कुड नोट अर्न एनी मानी दूरिंग दा रहनी सीजन उसका जो रहनी सीजन था उसमें उसको पैसे नहीं कमाता था क्यूंकि जो जलाओ लकडी थी बोगीली हो जाती थी इसलिए ठीक है नेक्स्ट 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 हुवर ट्रैप्ड इन दा बैल कौन-कौन फसा था उसमें किसमें जुकुआ था उसमें आमांगी अटाइगर असनेक एंड ज्वेलर ट्रैप्ड इन दा बैल ठेक है यह था वुटकटर वाली दा अंग्रेटफुल जैलर्स का लेशन 3 का कोशन है यह मैं आना है आपको सब कुछ बता दिया कौन किस च एक्समें रिफ्यूजड टू रिटर्न। जो एक्समें था जो लकर हा रहा था उसने जब मना कर दिया था के पेड काटने से मतलब कि पेड नहीं काटने से मना कर दिया था तो पूरे जो जंगल, बो सौरी पूरे जो ब्लेज के मैन और वूमेन थे उनने क्या किया था तो अन्हें एक बैनर बनाया था जिसमें मैसेज लिखा था मतलब कि मुझे काटो पेड़ों को नई किल अस फर्स्ट हमें पहले मारी है एक सिंगल या फिर एक ब्रक्च को काटने से पहले हमें काटी है सिर्फ इतना लिखा हुआ था उसमें ठीक है आंगे देखेंगे हम देखे मैं बता देती हूँ एक और एक मतलब कि एक और यहां पर कोशन था जो कोशन मैं सौरी वीडियो में नहीं ले पाई हूँ उसका जो पेख है वो नहीं क्लिक हो पाया है तो यहां पर आप देखेगा उसमें यह पूछा हुआ है कि जब सभी जो यह पार्ट जो है वो ट्रीस अवर सीवियर का यह कोशन है आप लोग देख लीजेगा सिक्स कोशन है प्रैक्टिट टैस्ट पिपर का सिक्स कोशन है जो एक्सरसाइज कर रहे है इसका तो जो कोशन है उसमें फूछा गया था कि जब जो बूम्ण और मैं थे बलेस के बो चिपको चिपको बोलने लगे थे तो और तरीस को हग करने लगे थे तो जो एक्स-मैन था वो क्या हो गयाid तो X-Men were pretend by the turned situation जैसे ही जो इस्तिती है वो एकड़म से बदली थी उसकी वज़े से वो बहुत ज़्यादा घवरा गया था and had taken they ran away और वो वहां से भाग गये थे जो सभी लोग थी ना वो टीब मेमर के वो सारे भाग गये थे वो कोशन नहीं लिख पाई हूँ यह देखी यहा करते हैं तीन करणे है आपको और कितनी कोसिस कीजिगा कि तीन से चारलाइन में करें ठीक है तो कोशन यह सारी एक काणा या हूँ पर एक कोशन और बन सकता हैै इसका मैं आपको बताती हूँ एट्रेक्स तो देयर में क्या है उतना अच्छा क्लियर विश्पी समझ में नहीं आएगा तो यहाँ पर आपको वो काना देंगे जो प्रैक्टिस टेस्ट पेपर है उसमें काना है जो क्लेसरन है उसमें देयर है ठीक है तो ट्यूरिस्ट अट्रेक्स देयर दा नेच्रल स्केंडरी जंगल लाइफ बिल्ड लाइफ एंड वर्ट्स तो ट्यूरिस्ट को जो परियाटक होते हैं उनको क्या क्या अट्रेक्ट करता है मनमुहक लगता है आकरसित करता है जो नेचर सीन है वो जंगल लाइफ है वो और पतलब की कुखार जानवर हैं वो और इसके बाद जो पक्तिया हैं वो ठीक है नेक्स्ट कोशन है तो आंसर इस यह दा मंकी ड्रॉप्ड सम फ्रूट्स फॉर दा बुट कटर जो मंकी था उसने बहुत सारे फल तोड़कर लेकर आया था बुट कटर के लिए और जो दा टाइगर प्रिजेंटे इन हिमा सेट ओफ गोल्ड ओर्नामेंट से यहां पर लिख लीजेगा आप लोग ओर्नामेंट ठीक है तो जो टाइगर था वो क्या लेकर आया था उसने क्या प्रदर्श सित किया था उसके सामने सेट ओफ जूल्री मतलब की आवूशन दिये थे उसको बहुत सारे और सेट ओफ जूल्री दिया था मतलब की पूरा सेट दिया था जूल्री का और जो and money कुछ पैसे भी दिये थे and the snack white the queen जो snack बाला पाठ है वो थोड़ा सा लिया है क्योंकि ये long हो जाता और आपन को तीन से चार लाइन में answer देना है तो जो snack था उसने क्या किया था वो जो rani थी princess थी उसको काट लिया था और इस प्रकार से they all helped the woodcutter जो woodcutter था उसको इस प्रकार से उनने help किया था इसके अगर पूरा जानना है तो description में मैंने the ungrade fit dollar की हिंद यन्वाद दिया हुआ है तो आप वो देख लेजेगा तो उसमें clear हो जाएगा आपको ये देखिए स्वाडी third वाला तो इसका काम क्या था जो team था to regenerate the degraded forest degraded forest मतलब जो पिछडे हुए जंगल है उनका जंगल होते हैं और regenerate मतलब उत्थान करना तो जो पिछडे हुए जंगल है उनका उत्थान करना ही इस वर्क आफ दा सोली ग्राम सौराज्या मंदला एक मात्रकार था इन लोगों का ठीक है यहां यहां देखे what else can we seen at kanha vishaits animal और आपन kanha vishaits animals में इनके animals के लावा और क्या देख सकते हैं तो the answer is यह तो आपने और क्या देख सकते हैं वो नेचरल सीन देख सकते हैं जंगल लाइफ और विल्डाइब के तीन चेज़ आद रखे पूरा अंसर आपको इसी में मिल जाएगा यहां से ठीक है एक Can Be Seen ठीक है यहां से पूरा इसी में है नहीं समझ में आया होगा तो मैं एक बारी और बता देती हूँ कि आपको क्या-क्या याद करना है वो आपको याद करना है फिर यहां तक आपको याद करना है इसके अलावा आपको सरफ can से लिखते जाना है can we seen at can विशाइट से अन्यमल ये देखिए ध्यान से देखिएंगे वीडियो को पुश कर लीजियो और फिर ध्यान से देखिए ठीक है ये देखिए question answer the following question any three इन में से आपको तीन करने ये बहुत short-sort question है तो इनके short-sort answer मैं आप लोगों को एक बात और बता देती हूँ कि आप बिल्कुल subscribe ना करें अगर आपको ज़रूरत नहीं है तो बिल्कुल subscribe मत किजिए लेकिन प्लीज वीडियो को share कर दीजिए जिससे हम लोगों को फाइदा हो सके इतना तो आप गुरू दर्शना में दे ही सकते हैं किसी को why do we wish for another chance तो answer is we wish for another chance to bloat out our mistake and make a fresh vignic हमारी गलतियों को सुधारनी के लिए और एक नई सुरुवात करनी के लिए हमें एक नए मौके की तलास रहती है यहाँ पर second अगर हम बात करें why should we never give up in despair हमें क्यों निराजभरी इस्तिती में give up हार नहीं माननी चाहिए क्यों नहीं माननी चाहिए we should never give up in despair as there is always a tomorrow to start मतलब की हमें इसलिए निराजभरी situation में स्तिती में हार नहीं माननी चाहिए क्योंकि हमेशा एक नया कल होता है नहीं शुरुबात के लिए ओकी next what was the only pleasure of the miser जो कंजूज वेक्ति था उसका एक मातर जो सुक था आनन्द था वो क्या था यहाँ पर आप एर्थ समझ लीजेगा वो मेरो 5 लिखा गया है जो 5 पका स्लिवस है वो भी डला हुआ है हमारे यहाँ पर 1-12 तरका स्लिवस डलता है तो हम देख लीजेगा थोड़ा सा mystic हो जाता है यहाँ कभी कभी to see all his treasure every was the only pleasure every day was the only pleasure of the miser मतलब की उसके treasure मतलब यहाँ पर खजाना है खजानी को देखना एक मातर जो मिजर था उसका एक मातर परम सुप था what did the naivers ask the miser जो naivers थे मतलब जो पड़ोसी थे उन्होंने जो miser था उसी क्या पूचा था तो यह पूचा था उस कंजू स्वेक्टी से the naivers ask the miser that what was the matter आखिर मामला क्या ही क्यों चिलना रहे उतना ठीक है अब आपका अगर आंगे का question दिंगे की write four line of a poem you have read आपको किसी भी एक poem की चार line लिखिए जो भी आपने पढ़ी हुई है तो मैंने यहाँ पर आपके लिए यह वाली poem मतलब यह क्या है lesson one another chance की poem है अगर आप पर उने पढ़ी हो आप दा मिजर वाली poem भी ले सकते हैं वो भी बहुत अच्छी है मुझे यह बहुत अच्छी लगती इसलिए how often we wish for another chance to make a phrase a chance to bloat out our mistake and chance failure into winning यह है आपका answer ठीक है और यह किसका answer है fifth का किसका है भई fifth का है ठीक है चलिए आँगे देखते हैं यह है read the following passage carefully आपको क्या करना है पैसे solve करना है तो पैसे solve करने की सबसे अची trick होती है सबसे पहले question पढ़ लो क्योंकि कौन सा आप पूरा पढ़के पूरा हिंदी समझ सकते हैं जो बच्चे समझ सकते हैं वो पढ़ लीजे और पढ़नेंगे तो भी time based होगा तो the right will to solve the passage की आप लोग सबसे पहले question पढ़िए Where did the hen lay the egg जो egg था वो जो मुर्गी थी उसने अंड़ कहां दिया था तो answer is यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर अगर आप यहाँ करेंगे तो the hen led an egg the egg rolled down through a hole in the roof into a room down below यहाँ तक आ सकेगा आप यहाँ से लिखेंगे फिस्ट ही रहेगा ठीक है second है आप देखें who found the egg in the egg आखरी में egg किस ने प्राप्त किया था तो answer है देखेंगे अगर आप ध्यान से देखेंगे तो वो जो लड़की थी वो कहाँ पर जाती है यहाँ पर जाती है और वो उससे पूछती है किससे जो हैनी होता है जो हैनी होता है वो बोलता है he said I have found your egg तो यही है इसका answer आप क्या करेंगे हो की जंग है पर हैनी लिख दीजेगा It is a correct answer Who did the hand ask about her egg too जो मुर्गी थी उसने अपने अंडे के बारे में किस से पूछा तो उसने बह। सारे लोगों से पुछा लेकिन फस्स्ट में उसने जिस से पूछा और उसके बारे में बताइंगे तो यहाँ से वो पूछती है हैनी जो नीचे उतर जाती है पहले तो नीचे जाती है रूम के फिर वो बोलती है किसी बोलती है यहां से बोलेंगे Have you seen my eggs? Asked Hanny जो Hanny थी वो Billy का नाम था Yes, I have said Billy the God जो God थी God मतलब क्या होता है बकरी वो बोलती है हाँ मैंने देखा है तो आप यहां पर लिख सकते हैं कि Sorry, यहां पर लिख सकते हैं कि The hand asked about her egg to the Billy जो उसका नाम था Billy the God सिर्फ इतना लिख सकते हैं ठीक है थोड़ा सा tricky question था लेकिन अच्छा है tricky question ही आते हैं जिससे आपके एक दो नमर कट सके लेकिन आपको नहीं कड़वाने है Why was the hand happy जो handy था जो hand था उसका नाम हैनी था तो वो बहुत ज़्यादा खुस क्यों था वो इसलिए happy था कि उससे जो mouse था जो चूहा था यहां पर देखना आप लोग देख में सब कट कर देती हूँ सिर्फ टिक लगा दूँगी तो आप लोगों को समझ आ जाएगा और second क्या था Who found तो who found की जंगा पर आप हैनी लेख दीजिएगा This is the correct answer क्योंकि mouse के दोआर प्राप्त हो चुकाता है The egg नहीं मतलब एग नहीं प्राप्त हुआ था उसकी जो छोटे छोटे चिक थे वो प्राप्त हुए थे ठीक है तो आप हैनी लेखिएगा Who did the hen ask about her egg to जो मुर्गी थी उसने अपने अंडी के बारे में किस से पूछा था तो भाई उसने बिली से पूछा था और बिली किसका नाम था The God यह देखी फरस्ट में है ना तो आप यहाँ पर लिख सकते है दा गौट बिली The hen asked यहाँ पर सेकेंड फोर मजाएगी And about her egg to The God या फिर आप लिख सकते हैं बिली उसका नाम ही बिली था बताओ बख्यों का भी नाम होता है Why was the hen happy जो मुर्गी थी वो बहुत जादा खुस क्यों थी तो इसका आंसर है Henny was so blessed blessed मतलब भी खुसी आनंद ही होता है क्योंकि She had Lot of Sorry lost her egg मतलब उसने अपने अंडे को तो खो दिया था लेकिन But now she had a baby chicken उनकी बज़े पर उसको क्या मिला था चोटे-चोटे babies मिले थे और हाँ आप इसकी जो second question था ये second question था इसका आंसर भी इसको लिख शकते है इसमें कोई दो राह नहीं है कि ये गलात होगा क्योंकि उसमें पुछा है कि end में जो egg था वो किसे प्राप्तिया था तो यहाँ पर आप ये question लिख सकते हैं क्योंकि वो egg एग नहीं रहे थे वो किसमें convert हो चुके थे चिक में यहाँ पर देखिए आप लोग what did the word tell the hand about the egg जो word था पक्चिता उसने क्या बताया था एग के बारे में अंडों के बारे आपको एक छोटा सा काम करना इसमें the word के आंग है यह जो tell है इसको told में convert करना है क्योंकि यहाँ पर did लगा है थोड़ा सा जो 8th class के student है थोड़ा सा mature हो जाएए 10 से नहीं आते हैं तो सीख लिजेए मेरी classes में भी आपको 10 सिखाए जाएंगे और यह स्टार्ट हो जाएगा 30 अगस्त से हम लोगों का grammar बेस स्टार्ट हो जाएगा तो आप लोग देखना हो तो आप देख सकते है बहुत ही simple language में और सर्त है कि share करना है that's it तो यहाँ पर आप told लिखेंगे क्योंकि did हटता है तो जो first form होती वो second form में convert हो जाती और पूरा का पूरा यह से लिख के और आँगे आप क्या लिख देंगे कि यहाँ पर देखना set the little world इट रोल्ट इट रोल्ट इट रोल्ट आलोंग दे ड्रेंट पिप एंड दैन इंट इन्टु आ होल यह था इसका last fifth वाला question ठीक है यह थोड़ा सा आपको narrative में दिख रहा है narration होता है narration में दिया है तो थोड़ा सा tricky है बड़ आपको पूरे पूरे नमबर चाहिए तो बहुत अच्छे से लिखने के कोशिस किजिए गा जिन बच्चों को 10 साते हैं वो लोग तो इसको बहुत अच्छे से जमा सकते हैं लेकिन जिनको नहीं आते हैं बो डारेक डारेक भी लिख सकते हैं ठीक है I hope कि आपको इतना समझ में आया होगा आंगे हम लोग दिखते हैं लिखा हुआ है Say true or false बताइए कि सही है या गलत तो first जो दिखा हुआ है आपको the egg rolled along the table क्या जो egg था वो rolled किया था table पर तो जी हाँ यहाँ पर आप देखेंगे कि जो goat थी मतलब जो बक्री थी उसने क्या किया था it rolled it along the table and out of the window rolled करते हुए वो टेविल से window के बाहर चला गया था ठीक है और second है हाँ तो इसको सही है यह दोनो form house पर ही रहते थे ठीक है अभी यहाँ देखेंगे tick the correct answer if you look close closely will you see that you have a new baby chick in its place here closely means यहाँ पर जो closely बोला गया है उसका मतलब क्या है तो close मतलब सबको पता है कि pass आना होता है जिसने भी close up की एड नहीं देखिया almost अब ने देखिए tv सभी देखते है close up मतलब क्या होता है pass आना होता है तो pass आना मतलब carefully, quickly, rapidly sorry हाँ rapidly यह नहीं होता है nearly मतलब pass होता है this is a similar word of closely छीक है आपको नहीं पता है तो कल लीज़ेगा आंगे देखते है write the past tense form of the following आपको past verb मतलब past form की verb भरनी है इसमें तो fall की क्या होती है इसमें just ed लगेगा और run की क्या होती है ran होती है की बात करें अब इसमें question number seven देखेगा आप यहां पर ध्यान से देखेगा आपको क्या दिये गए write an application to your class teacher requesting him to add your name in the list of the students going to the काना किसली national park और में दिया है write a letter to your friend narrating your visit to काना किसली ठीक है and question number eight में आपको दिया है as a my school importance of independence day celebration in your school तो आप मेरे हिसाब से इसमें यह लिख दीजेगा अगर आपको इस पर से वीडियो चाहिए तो आप मुझे बता दीजेगा और अगर इस पर से भी चाहिए तो मैं आप लोग के लिए लेकर आऊंगी यह वीडियो थोड़ी लॉंग हो जाती इसलिए मैं इसमें इसको इंक्लूड नहीं किया है I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आयोगी वीडियो पसंद आयोगी तो वीडियो को लाइक करना ना भूले और हाँ सब्सक्राइब नहीं कर सकते तो शेयर दुख कर नहीं सकते है